तो प्लैटिनम एंड मैंने देखना शुरू क्यों किया, इसके पिछे छोटी सी कहानी है, मैं उसे सुनाना चाहूंगा, दिल से सुनाना चाहूंगा, क्योंकि वो दिल से ही connected है, जिनको सुनना है काफी अच्छी बात है, मतलब हम भाई-भाई वाली बात हो जाएगी, और जि उसके वीजिवल सी आते, कि वो कैसा एक एनिमे, डार्क, सीरियस एक एनिमे है, एक लड़का था, जिसके पास विंक्स थे, पंक थे, मतलब, अब वो जो चीज थी, अपनी जो पावर थी, वो लोगों से चुपाया करता था, एक लड़की उसके साथ थी, जिससे वो चुप पंक थे, शायद ये एक उमीद, एक होप को रिप्रेजन करता था, अब मुझे उसकी कहानी याद नहीं आ रही थी, लेकिन मुझे कहीं न कहीं मुझे उसके वीजिवल से आते, काफी टाइम से, उसके बारे में मैं सर्च भी कर रहा था, यूटूब के उपर, कि बैस्ट ए विंग्स दिखाये थे, उसके अंदर विंग्स दिखाये थे, तो मैंने ये चीज रिलेट कर लिए, आम ये क्यों बताई क्योंकि, बस इसी लिए था कि आप पता जले, मैंने कि इससे क्यों देखा, किसे मुझे रिकमेंडेट नहीं किया, ऐसे ही कोई इसका ट्रेलर नहीं बहुत है रहे हैं कि इसका अब कोई ओर दूसरा, इसको डिजाइन करने वाला है, डिरेक्टर अब कोई ओर दूसरा होगा, तो वो मुझे कंफरम नहीं वा, काफी सारे अलग अलग बोल रहे हैं, तो जहां तक है, maximum winter तक ही मुझे मिला, इसका winter तक ही आएगा, अब यहां से क्यों बोल रहों क्योंकि जैसे फर्स सीजन में जैसे इसके खतम हो आप यहार से बैट कर इस एनिमे की स्टोड़ी वारें में चरचा कर लेते हैं जड़ा नहीं थोड़ा बहुत आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा मतलब फिर वह स्पोईलर वाला इल्जाम लग जाता है मुझे एक डायलोग तो आपने काफी सुना होगा कभी-कभी अपने को भगवान है कि मैं भगवान हो ऐसा कुछ करके यह सीरीज जो है वह उसी के उपर एक विस्ट्री को चला रहे हैं तो वह गोड कहते हैं कि भाई हम रिटायर होने वाला हो तो अपने जितने भी एंगल्स होते हैं उनको कहा जाता है कि जाइए धर्थी के उपर और कुछ इंसानों को चुनिए एक्च्वल में तेरा एंजल्स धर्थी के उपर आती है और उसमें तो यह तेरा इंसानों को चुनते अब उन तेरा इंसानों में से कोई एक ही गोड बनना एक कोई भगवान बनना है मतलब एक के लिए विकेंसी है एक ही सीट खाली है बाकी जो तेरा है मतलब 12 क्या होगा खैर इससे जादा मैं नहीं बताऊँगा कतल याम सुरू हो जाते एक रिखेगा मुझलब एनिमे के अंदर अब वहां पर यह जो स्टार्ट होता है एनिमे जो है वह काफी ज्यादा इंट्रस्टिंग होती जलती है स्टार्टिंग में जब मैंने इसको पुरानी वाली उस सीरीज के तरीके से देख रहा थे कि यार मुझे वह वाली एनिमेक्स वाली चाहिद यह एनिमे मिल जाए तब इसको देखने के बाद इसके जो बाकी के एपिसोड देखने के इच्चा होने लगती कि हाँ यार यह तो दम लग रहा है इसके अंदर बाकी के एपिसोड देखे जाएं क्योंकि इतना ज़्यादा इंगेजिंग पहला ही एपिसोड दिखा देते हैं तो अब जैसे जैसे एनिमे आगे बढ़ता है तो कुछ चीजें हमारे सामने आती हैं जो इस एनिमे को और ज्यादा इंटरस्ट उसके अपार कर सकते हैं को उसाक्वर दी होती हैं अब पावर उस इंसान को तो ट्रांसफर कर सकते हैं, ट्रांसफर का एक तरीके से दे सकते हैं, कि मेरे पास इतनी पावर हो है, तुम इस इंसान को इतनी पावर दे सकते हैं, हर एक एंजल का अपना एक इंसान है, मतलब ऐसा है, अब वो जितनी पावर उसको देते हैं, इन्सान उस पावर का यूज करना श्टार्ट कर देता है जिस तरीखी की detailing इसके अंदर दिखाई जाती है कि दो arrow है, एक white arrow है, एक red arrow है red arrow से किसी भी इन्सान को उपर काबू पाया जा सकता है white arrow से किसी को भी मारा जा सकता है arrow की speed क्या है, arrow की length क्या है तो ये जितनी detailing जी जाती है न वो काफी जादा अच्छा लगता है जिससे ये anime और जादा interesting होने लगता है देखने में मज़ाता है किया रहा इतनी सारी चीजें इसमें दिखाए जारी है और किवल यही नहीं है एंजल्स धर्ती पे आएंगी उसके पास कितना time है उस इंसान का क्या होगा जो वो भगवान नहीं बन पाएगा या फिर गोड का जो गंडिडेट जो बनने के लिए त्यार हुआ है और यहां पर जो इंजल्स जिन इंसानों को चुनती है कुछ लेडीज भी है शायद इसके दर हाँ है यहां पर कुछ भी कि इतने वी इंसानों को चुनती है तो वह एक तरीका से ऐसे इंसान होते है जो अपनी जिन्दगी को खतम करने जा रही होते हैं अपनी उमीदें खतम करके होते हैं यह नि एक तरीके से भगवान उसको तुना जाएगा भगया तुम्हें अपनी जिन्दगी से कोई लगाव नहीं है तो आजो विकेंसी खाली है यहां पर भगवान बन लो लोगों का भला कर दो यहां पर तो यह वाला जो इसको बहुत सार है उसका नाम मैंने लिख़ता है मैं तो पास जैसी सोच इसमें निखाई जाती उसकी जैसी सोच उती है उसका जैसाफ Ohment PayPal थोड़ा बहुत छलक में दिखती है कि उसके पास्ट में उसने बहुत जादा डुक घेला वो अपनी जिन्दगी को खतम करने आया हुआ होता है क्योंकि वो लोगों के दुख कार्ण एवन उसने कुछ नहीं किया होता है बावजुत उसके कि उसको लोग हर कोई उसको इतनी तकलीफ दे रहे हैं या फिर इसके बारे में बुरा भला बोलूँ वो कहता है कि मैं सहलूँगा लेकिन मेरे वज़े से किसी को दूसरे को तकलीफ नहीं होनी चाहिए कभी कभी इस बात के पर हमें गुस्ता तो जरूर आता है लेकिन हमें ये करेक्टर उस चीज़ को लेकर पसंद भी बहुत आता है सेरेज के अंदर कुछ ऐसी सिचुएशन हमारे सामने आती है काके ऐसी के सामने आती है कि उसको हमें लगता है कि अब तो ये इनसान इसको मार कर ही छोड़ेगा और मारना ही चाहिए वहां पर ऐसी सिचुएशन क्रियेट कर दी जाती है बावजूद इसके ये इनसान उस चीज़ को नहीं करता है और मतलब कोई लग कहलो या उसे बचा लिया जाता है फिर बीच में कुछ आ जाता है अब ये तो इतनी सारी अच्छी बात है मैंने आप लोगों के कर ली अब कुछ बुरी बात है देखो बुरा कहना तो नहीं चाहिए मुझे नेगिटिव कहना चाहिए तोड़ी चुटमूट चुटमूट जो इसमें कमिया लगी है उसके बारे हम बात कर लेते हैं सबसे बड़ी कमी तो मुझे इसके अंदर लगती है करेक्टर डेवलोप्मेंट की जिससे यह एनिमे थोड़ा बहुत वीक हो जाता है थोड़ा बहुत क्या यार देखो करेक्टर डेवलोप्मेंट ही हमें उस करेक्टर के साथ जोड़ता है उसके बारे में हमें डिटेल से बताया जाता है कि ऐसा ये क्यू है, क्या हुआ था इसके पास्ट में हमें थोड़ा बता है तो emotions का अभाव, emotions की कमी वहाँ पे लगती है, जिससे हम character के साथ जुड़ नहीं पाते हैं कुछ episodes, या last के जो तीन episode इसके अंदर है, वो जान बूचकरून को lengthy किया गया, खीचा जा रहा रबबड की तरीके से, यार बावजुद उसके कि उन तीनों को एक episode में खतम कर सकते थे, और बाकी की fight हम को दिखा सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं होता last के तो भाईया, तीन यहां, proper इस तरीके का इसमें लिखा था, यह जो सीरीज है, वो मैच्चोर ओडियंस के लिए, तो मैच्चोर ओडियंस वाली इसको थोड़ा और बनाना चाहिए था, इन्हों ने दिखाया था है, किसी को मारते हुए, लेकिन इतना clear नहीं दिखाया, या दिखाते भी नहीं इतना जादा तो उसको दिखाना चाहिए था, अच्छे से, जैसा फर्स्ट एपिसोड में देख के लगते है कि हाँ यार यह तो और जादा भ्यानक होने वाली है, मैं तो उमीदे लगा ली थी, और जादा सरल सब्दों में बात करूँ, तो anime की जो स्टोरी है, वो अच्छी है, सीरियस है मैं चोर ओडियन्स के लिए जैसा काग है, वो है हाँ है, है, सच में है मेरे तरफ से तो मैं यह कह सकता हूँ कि आप इस anime सीरियस को वन टाइम कंसिडर तो कर सकते हैं किसी को शायद यह पसंद आ सकती है मुझे थोड़ी सी कम पसंद आई as compared to जितनी मैंने anime देखी थी सीरियस के लिए, डार्क के लिए, जिस उमीदों से मैं बैठा था, या फिर जैसा इसमें फर्स एपिसोड दिखाया जाता है, बाद में जाके धीली पड़ जाती है, इंटरस्ट कम हो जाता है सच में कम हो जाता है, मैंने इसके लग बग, आठ एपिसोड तो मैंने लगाता ही देख लीते हैं, लेकिन बाकी के जो चार देखने में, मुझे काफी टाइम लग गया था, एक तो टाइम काई था, और धीरे-धीर इसका इंटरस्ट कम होता जा रहा था, जैसे-जैसे एपिसोड आगे जा रहते हैं, शुरुआत में तो बढ़ता है, लेकिन बाद के एपिसोड में खतम होता है, खतम तो नहीं का होगा, कम हो जाता है, अब खेर, सेकेंड सीजन का इसलिए इंतजा रहे हैं, कि फाइट जो है वो अधूरी रहे हैं, और मुझे वो फाइट कम्प्लीट देखनी है, कि हमें स्पोईलर देखके चले जाते हूं, तो बहुत सारी चीजे मैंने नहीं बता हैं, और वो काफी जादा इंटरस्टिंग है, डिटेलिंग इसके अंदर दिखाई गई है, बहुत अच्छी चीजे हैं, तो जाकर देखोगे, तब बता चलेगा, तो मेरी तरफ से इसको, इस एनिमे सीरीज को में देना चाहूंगा, 6.5 अगर आप लोगों नहीं एनिमे सीरीज देख रखिए, तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों कैसी लगी, अगर नहीं देखिए, तो फर्स्ट एपिसोड एक पर जड़ा ट्राइ कर ले न, अच्छी लगे तो अच्छी बात है, नहीं लगे तो कोई न, 23 मिनिट का एपिसोड है, 23 मिनिट में से इंट्रा उंट्रो हटा दो, 19 मिनिट के लग बज जाते हैं तो 19 मिनिट तो देखिए सकते हो, तो बस आज के लिए इतना है था इस वीडियो में, टैंक्स पूर वॉचिंग दिस वीडियो मिलते हैं न एक स्वीडियो में, जय हिंद!